नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे एंगल प्लेट के बारे में, जो LATHE MACHINE पर प्रयोग होने वाली एक LATHE MACHINE ACCESSORY है। LATHE MACHINE ACCESSORY का प्रयोग हम LATHE MACHINE पर वर्क पीस या टूल को होल्ड या सपोर्ट करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। लेकिन जो एंगल प्लेट है यह एक प्रकार से वर्क पीस होल्डिंग और सपोर्टिंग एसेसरी है। अगर हम इसकी कंस्ट्रक्शन की बात करते हैं, जैसा कि आपको इस डायग्राम में नज़र आ रहा है कि यह कास्ट आयरन से बनी एल शेप का एक डिवाइस होता है, जिसमें दो प्लेन सरफेस होते हैं, एक ये है और दूसरा ये है, और इनको हम रिब्स भी बोल देते हैं, और दोनों प्लेन सरफेस एक दूसरे के साथ 90 डिग्री पर होते हैं। इसके अतिरिक्त अगर हम बात करें, जो एंगल प्लेट है इसमें नंबर ऑफ स्लॉट इसमें ऑलरेडी प्रोवाइड किए जाते हैं, और जो ये स्लॉट प्रोवाइड किए जाते हैं इनकी, इनमें हम नट बोल्ट और क्लैंप की मदद से वर्क पीस को बड़ी बढ़िया तरीके से हम होल्ड कर सकते हैं। तो बात करते हैं कि जब LATHE MACHINE पर ऑपरेशन को परफॉर्म किया जाता है तो इसका कब इस्तेमाल किया जाता है। इसका इस्तेमाल हम तब करते हैं जब वर्क पीस या जॉब का जो शेप और साइज है वो इस तरह से हो कि उसे FACE PLATE पर डायरेक्टली माउंट ना किया जा सके, तब हम एंगल प्लेट की मदद से वर्क पीस या जॉब को FACE PLATE पर माउंट करते हैं। जैसा आपको डायग्राम में नज़र आ रहा है कि ये एक FACE PLATE है जो, अ, स्पिंडल के नोज़ के साथ अटैच है, और वहाँ पर हमने एक जो यहाँ पर एंगल प्लेट आपको नज़र आ रही है। अगर इस डायग्राम को देखें तो यहाँ पे साफ नज़र आता है कि कैसे एक एंगल प्लेट के द्वारा वर्क पीस को होल्ड किया जाता है। तो आज हम अगर बात करें कि जो एंगल प्लेट है एक प्रकार से बहुत ही इसेंशियल अटैचमेंट होती है FACE PLATE के लिए, और इसे FACE PLATE के साथ अटैच किया जाता है बोल्ट की मदद से। तो दोस्तों, आज हमने इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस किया कि एंगल प्लेट की कंस्ट्रक्शन क्या होती है या किस मटेरियल से बनी होती है, कास्ट आयरन से बनी होती है, और इसका इस्तेमाल कब किया जाता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ, और जल्द ही हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।